डिप्टी कमिश्नर किश्तवाड़ की तरफ से एक बार फिर से बड़ी कार्रवाई और ये कार्रवाई एक senior ऑफिशियल के खिलाफ हुई है जो unauthorised स्टेशन जो है वो छोड़कर गया था। पिछले इलेक्शन के दौरान ये दूसरा सबसे बड़ा ऑफिसर है जिसको सस्पेंड किया गया है। मैं बता दूं, एक ऑर्डर के मुताबिक जो district election officer Rajesh Kumar Shravan, जो कि डिप्टी कमिश्नर किश्तवाड़ भी है, उनकी तरफ से एक ऑर्डर इशू किया गया है जिसमें ये बताया गया है कि deputy chief education officer Kishtwar Masood Ahmad Qazi जो है वो unauthorised जो है वो हेडक्वार्टर से जो है वो जो है वो उन्होंने छोड़ा है और विदाउट परमिशन जो है वो हेडक्वार्टर छोड़ के गए हैं, जिसकी वजह से गवर्नमेंट का काम और इलेक्शन का काम जो है वो सफ़र हुआ। इस सिलसिले में इंक्वायरी जो है वो बताया गया है कि जो इंक्वायरी है वो इनिशिएट की गई है deputy chief education officer Kishtwar Masood Ahmad Qazi के खिलाफ फॉर डेरेलिक्शन ऑफ ड्यूटी, यानी कि ड्यूटी में कोताही के लिए उनके खिलाफ जो है वो इंक्वायरी जो है वो ऑर्डर की गई है और जो ऑफिसर है उसको विद इमीडिएट इफेक्ट जो है वो suspension जो है वो उसकी जो है उसको प्लेस किया गया है। और ये बताया गया है कि ड्यूरिंग suspension पीरियड जो डिप्टी चीफ एजुकेशन ऑफिसर है किश्तवाड़ के, वो अटैच वो अटैच रहेंगे in the office of sub divisional magistrate Marwah, यानी कि एसडीएम ऑफिस मड़वा में जो डिप्टी चीफ एजुकेशन ऑफिसर है किश्तवाड़ के, उनको जो है वो अटैच किया गया है और एडीडीसी किश्तवाड़ को जो है वो इंक्वायरी ऑफिसर बनाया गया है, जो कि एक हफ्ते में इंक्वायरी रिपोर्ट जो है वो सबमिट करेगा। मैं बता दूं कि जो deputy chief education officer Kishtwar हैं मसूद अहमद काजी, उनको जो है वो सस्पेंड किया गया है क्योंकि उन पर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने हेडक्वार्टर जो है वो without prior permission of deputy commissioner जो है वो छोड़ा है। मैं बता दूं, इससे पहले भी 5 सितंबर को इन्हीं हालात में श्री अनूप कुमार जो प्रिंसिपल आईटीआई थे, उन्होंने जो है वो station without prior permission of deputy commissioner जो है वो छोड़ा था और उस पर ये भी इल्ज़ाम लगाया गया था कि वो एडिशनल चार्ज की आड़ में जो है वो जम्मू बैठा हुआ था और उसके बाद इसी तरह से जो है वो उनको भी सस्पेंड किया गया था और उन पर भी जो है वो इंक्वायरी इनिशिएट की गई गई थी। मैं बता दूं कि अभी तक का पूरा रियासत भर में 25 के करीब एम्प्लॉयज़ को जो है वो सस्पेंड किया गया है और इसके अलावा पांच जो एम्प्लॉय हैं उनकी सर्विसेज को जो है वो डिसएंगेज किया गया है, जो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ कैंपेनिंग में जो है वो इन्वॉल्व थे। और इसके अलावा किश्तवाड़ के पीएचई के भी जो दो senior ऑफिशियल है, जिनमें एक जेई और एक डबल एक ए डबल ई है, उसको भी जो है वो सस्पेंड किया गया है प्रिंसिपल सेक्रेटरी जल शक्ति की डिपार्टमेंट की तरफ से, जब होम डिपार्टमेंट की एक रिपोर्ट के मुताबिक वो दोनों एम्प्लॉय जो है वो एक पर्टिकुलर कैंडिडेट के लिए मड़वा में जो है वो कैंपेन कर रहे थे। अभी की यही बड़ी खबर, डिप्टी कमिश्नर किश्तवाड़ की एक बहुत बड़ी कार्रवाई एक senior official के खिलाफ, जिनको सस्पेंड जिनको सस्पेंड किया गया सिर्फ इसलिए कि वो अनऑथराइजली जो है वो स्टेशन छोड़ के गए। हालांकि हमें बताया गया, जो एजुकेशन डिपार्टमेंट के ऑफिशियल से, उन्होंने बताया कि जो डिप्टी चीफ एजुकेशन ऑफिसर है वो जम्मू में चीफ एजुकेशन ऑफिसर के साथ एक मीटिंग के सिलसिले में जो है वो आए हुए थे, जो सरकारी मीटिंग है। लेकिन अभी इसमें जो सरकारी मुलाजिम है उनको जो है वो ये इंस्ट्रक्शंस ऑलरेडी थी कि अगर किसी को भी कोई मीटिंग अटेंड करनी है वो डिप्टी कमिश्नर को जो है वो उसके बारे में इन्फॉर्म करेंगे। लेकिन यहाँ पर मसूद अहमद काजी ने जो है वो डिप्टी कमिश्नर किश्तवाड़ को इन्फॉर्म नहीं किया। हालांकि वो ऑफिशियल ड्यूटी पे ही थे, ऑफिशियल मीटिंग पे थे, लेकिन सिर्फ वो इस बात के कसूरवार है कि उन्होंने जो तरीक़ेकार है और जो डायरेक्शंस गवर्नमेंट की इशू हुई हैं उनको फॉलो नहीं किया है। अब हम देखेंगे कि जो मसूद अहमद काजी है वो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर यानी कि डिप्टी कमिश्नर किश्तवाड़ को अपने जवाब में जो है वो क्या देते हैं, अपने डिफेंस में क्या एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं और एडीसी जो एडीडीसी किश्तवाड़ जो है वो इसकी इंक्वायरी करते हैं। उनको जो है वो ये देखना होगा कि अब जो मसूद अहमद काजी deputy chief education officer Kishtwar है वो क्या रिप्लाई देते हैं, क्योंकि हमें ये बताया गया है कि वो ऑफिशियल मीटिंग अटेंड करने के लिए जम्मू में मौजूद हैं, लेकिन सिर्फ उनका इतना ही मानना है कि वो जो है जो चेयर है इमीडिएट बॉस यानी कि डिप्टी कमिश्नर किश्तवाड़ को इस मीटिंग के बारे में इन्फॉर्म उन्होंने नहीं किया था और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर छोड़ने से पहले उनको इस बारे में इंटीमेशन नहीं दी थी। इस खबर पर आगे भी हमारी नज़र रहेगी कि क्या रिप्लाई आता है deputy chief education officer Kishtwar का। आप हमारे साथ बने रहिए। आप सबका सुनने के लिए और देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।